हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में देखते हैं जीपी का एक प्रॉब्लम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का। ये जेई 2023 में पूछा गया है थर्टीन अप्रैल शिफ्ट टू का। देखिए, बहुत ही बेहतरीन सवाल है जीपी का और बड़ा आसान तरीके से हम इसको आपको बताएंगे। क्वेश्चन है, let A one A two A three be a GP of increasing positive numbers, मतलब बढ़ते हुए नंबर का ये जीपी है। तो यहां से आपको यह समझ लेना चाहिए कि इसका कॉमन रेशियो पॉजिटिव होगा। जीपी है, बढ़ता हुआ जीपी है तो कॉमन रेशियो आपका पॉजिटिव होगा। कह रहा let the sum of its sixth and eighth term be two, इसके छठे और आठवें टर्म का जोड़ दो है। And it and the product of its third and fifth term is one by nine, तीसरा और पांचवा टर्म का जो प्रोडक्ट है वो वन अपॉन नाइन है। तो सवाल कह रहा है six times of A two plus A four into A four plus A six बराबर क्या होगा। तो आइए पहले थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं बेसिक जीपी का। तो जीपी का जो सीक्वेंस होता है होता है A, A R, A R square, A R cube, dot dot dot. यहाँ ए को कहते हैं first term, A R, A R square, A R cube आगे बढ़ने वाला टर्म है, जिसमें आर को कहते हैं कॉमन रेशियो और इसका मतलब होता है second term divided by first term. Second term और फर्स्ट टर्म का रेशियो हो जाता है आपका आर। जीपी में एनथ टर्म का फॉर्मूला होता है ए इंटू are का power N minus one. GP का मतलब हो गया one two four eight sixteen thirty two dot dot dot, इस प्रकार से। मतलब एक ऐसा सीक्वेंस जिसमें दो कंजेक्यूटिव या दो लगातार टर्मों का रेशियो हमेशा कांस्टेंट रहे, या आप कह सकते हैं कि एक ऐसा सीक्वेंस जिसमें किसी टर्म और उसके पहले वाले टर्म का ratio T N upon T N minus one ये होना चाहिए कांस्टेंट। अगर ऐसा होता है तो वो हो जाएगा जीपी। और जीपी में एन टर्मों का जोड़ का फॉर्मूला होगा A into one minus R का power N upon one minus R. लेकिन ये तब लागू होगा जब आर का वैल्यू एक से कम हो, और एक से जब ज़्यादा होगा तो होगा ए इंटू are का पावर एन माइनस वन बटा आर माइनस वन जब आर एक से ज़्यादा हो जाए। अब आप देखिए इस प्रॉब्लम को। प्रॉब्लम कह रहा है कि जीपी का जो टर्म है वो है A one, A two, A three dot dot dot, यानी ए वन हो गया पहला टर्म, ये सेकेंड टर्म, ये थर्ड टर्म, इस प्रकार से। और क्या कह रहा है कि sum of sixth and eighth term is two, छठा और आठवां टर्म का जोड़ है दो, यानी A six plus A eight is equals to है टू, ये दिया हुआ है। A six plus A eight is equals to है टू। क्लियर है यह बात? तो ए सिक्स और ए एट का हम फॉर्मूला लगा देते हैं। आप जानते हैं कि किसी जीपी में ए एन के लिए फॉर्मूला क्या होगा, टी एन भी कह सकते हैं। ए इंटू are का power n minus one, T N से भी लिखते हैं, ए एन से भी लिखते हैं। तो ए सिक्स का मतलब क्या हो गया, ये हो जाएगा ए इंटू are का पावर फाइव, और ए एट का मतलब हो गया ए इंटू are का पावर सेवन, इसका वैल्यू दिया हुआ है टू। ए इंटू are का power five plus A into R का power seven is equals to two है। समझ गए बात? अब देखिए दोनों में ए कॉमन है और आर का पावर फाइव भी कॉमन है, ए इंटू are का पावर फाइव, तो बचेगा वन प्लस आर स्क्वायर और इनका वैल्यू हो गया टू। ये आप एक इक्वेशन रख लीजिए, इसका यूज होगा। A into R to the power five into one plus R square बराबर है टू। अब एक और कंडीशन है, उसको भी इस्तेमाल करते हैं। कह रहा product of its third and fifth term is one upon nine, यानी तीसरा टर्म, तीसरा टर्म और पांचवें टर्म का जो प्रोडक्ट है वो है वन अपॉन नाइन, यानी A three into A five is equals to है वन अपॉन नाइन। तो ए थ्री मतलब क्या हो गया, ए आर स्क्वायर, और ए फाइव मतलब क्या हो गया, ए आर का power four is equals to हो गया वन अपॉन नाइन। इसको और फर्दर एक्सपेंड कीजिए तो ये आपको क्या मिल जाएगा, A into A, A square, R square into R का पावर फोर यानी आर का power six is equals to one upon nine. और आप इसको क्या लिख सकते हैं, ए आर क्यूब का whole square is equals to one upon nine. देखिए ए का भी स्क्वायर हो गया और आर का पावर सिक्स हो गया। इसका मतलब ए इंटू आर क्यूब बराबर होगा ए वन बाई नाइन का स्क्वायर रूट यानी plus minus one by three. अब देखिए ए आर क्यूब जो है वो क्या है, ये चौथा टर्म है, तो चौथा टर्म क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, क्योंकि कह रहा है GP of increasing positive numbers में है। इसका मतलब चौथा टर्म जो है निगेटिव नहीं हो सकता है। इसका मतलब हम निगेटिव वैल्यू को इग्नोर कर देंगे, तो A R cube is equals to मिलेगा वन अपॉन थ्री। एक एक लाइन को सवाल को पढ़ना है और समझना है। तो जब ए आर क्यूब मिल गया वन बाई थ्री, तो इस ए आर क्यूब का हम वैल्यू रख देते हैं इसमें। फिर से एक बार समझिए क्या किया हमने। पहला कंडीशन था सिक्स और एट्थ टर्म का सम टू, तो यहाँ से हमने ये इक्वेशन वन निकाला। फिर क्या कर रहा है कि थर्ड और फिफ्थ टर्म का प्रोडक्ट है वन बाई नाइन, तो यहाँ से हम निकाल लिए A R cube is equals to one upon three. अब यहाँ पर इस इक्वेशन वन को देखिए, ए इंटू are का power five into one plus R square is equals to two है, तो ए इंटू are के पावर फाइव को लिख सकते हैं A R cube into R square, A into one plus R square is equals to two.
ए इंटू are cube इसलिए निकाल लिए कि इसका वैल्यू हमको पता है वन बाई थ्री, तो ए इंटू are cube को हम अलग कर लिया और बाकी आर वाले टर्म को अलग कर देते हैं। तो इस ए आर क्यूब का वैल्यू रख देते हैं। ए आर क्यूब का वैल्यू है one by three into R square into one plus R square is equals to हो गया टू। अब इस थ्री को इधर ले चल जाइए तो मिल जाएगा आर स्क्वायर प्लस आर का power four is equals to six. R square जोड़ आर का power four is equals to six. अब इसको आप एक क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करने का प्रयास कीजिए तो मिलेगा आर का power four plus R square minus six is equals to zero. इस आर स्क्वायर को आप मान लीजिए जेड, आर स्क्वायर का वैल्यू पुट कर दीजिए आप जेड, तो ये आर के पावर फोर क्या हो जाएगा, जेड स्क्वायर हो जाएगा, और आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, Z minus six is equals to zero. अब आप इसको सिंपली फैक्टराइज कर दीजिए तो ये हो जाएगा Z square plus three Z minus two Z minus six is equals to zero. जब आप जेड कॉमन ले लेंगे तो Z plus three minus two common ले लेंगे तो again Z plus three is equals to zero. इसका मतलब होगा Z plus three into Z minus two बराबर जीरो, यानी Z is equals to minus three और Z is equals to two. Z is equals to minus three और Z is equals to two. अब यहाँ पर भी कंसेप्ट है कि जेड किसको माने हैं, आर स्क्वायर को। स्क्वायर क्या होता है, पॉजिटिव होता है। इसका मतलब जेड का वैल्यू माइनस तीन नहीं हो सकता, क्योंकि आर स्क्वायर का वैल्यू माइनस तीन नहीं हो सकता। R square is never equals to minus three. किसी चीज़ का स्क्वायर कभी निगेटिव नहीं हो सकता है। इसका मतलब जेड का एक ही वैल्यू वैलिड होगा और वो वैल्यू होगा टू। इसका मतलब आर स्क्वायर का वैल्यू मिल गया टू। इसका मतलब आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, प्लस माइनस रूट टू। लेकिन चूंकि जीपी पॉजिटिव है तो आर का वैल्यू हम सिर्फ ले लेंगे रूट टू, तो आर का वैल्यू हमको मिल गया रूट टू। अब इस आर के मदद से हम ए का वैल्यू निकालना चाहेंगे, तो ए का वैल्यू निकालने के लिए ये इक्वेशन आपके पास है, A R cube is equals to है वन अपॉन थ्री, यानी ए इज इक्वल्स टू हो जाएगा one by three into R cube, यानी one by three into R cube का वैल्यू यानी रूट टू का वैल्यू, तो रूट टू का पावर तीन यानी हो जाएगा टू रूट टू, यानी ये वैल्यू हो जाएगा हमारा ए का वैल्यू हो गया one upon six root two, A का वैल्यू हो गया one upon six root two.
तो आपके पास ए भी मिल गया, आपको आर भी मिल गया। जब ए और आर मिल गया तो जीपी का कोई भी सवाल बना लेंगे। तो अब हमको निकालना क्या था, तो देखिए क्वेश्चन में निकालना क्या था, निकालना था आपको six times of A two plus A four into A four plus A six. इसको हम लिख लेते हैं कि क्या निकालना है। ये आपको निकालना है, now we have to find six times of A two plus A four into A four plus A six. अब सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। ए टू मतलब हो गया सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म मतलब ए आर, और ए फोर मतलब हो गया फोर्थ टर्म यानी ए आर क्यूब। फिर यहाँ हो जाएगा ए आर क्यूब और ये हो जाएगा सिक्स्थ टर्म यानी ए इंटू are का power five, A into R का पावर फाइव। अब देखिए यहाँ पर हो गया आपका ए इंटू आर कॉमन हो गया तो बच जाएगा वन प्लस आर स्क्वायर, और यहाँ ए आर क्यूब कॉमन हो गया तो बच जाएगा वन प्लस आर स्क्वायर. समझ रहे हैं बात को? Six into A R into one plus R square, फिर A R cube into one plus R square का स्क्वायर, नहीं वन प्लस आर स्क्वायर. अब ये हो जाएगा आपका six A into A, A square, R into R cube यानी आर का power four into one plus R square का होल स्क्वायर। अब इस वैल्यू को आप पुट कर दीजिए, <clears throat> सब वैल्यू पुट कर दीजिए, तो क्या मिल जाएगा आपका वैल्यू, ये हो जाएगा six into A square, A square मतलब ए का वैल्यू है one upon six root two, A का वैल्यू ये है one upon six root two, तो इस ए का स्क्वायर निकालेंगे तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा one upon thirty six into two यानी सेवेंटी टू, तो one upon seventy two. R four, तो देखिए आर इज इक्वल्स टू है रूट टू यानी आर स्क्वायर बराबर है टू, यहाँ देखिए आर स्क्वायर बराबर है टू, तो आर का पावर फोर कितना हो जाएगा यानी इनका स्क्वायर हो जाएगा, यानी टू का स्क्वायर हो जाएगा, तो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा four into one plus R square का होल स्क्वायर, तो one plus R square, R square का वैल्यू टू है और इसका होल स्क्वायर। अब सिंपल कैलकुलेशन कर लीजिए, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, थ्री जा सेवेंटी टू, तो हो गया वन अपॉन थ्री, और वन और टू थ्री का स्क्वायर नाइन, तो थ्री थ्री जा नाइन, यानी आंसर मिलेगा आपको थ्री। देखिए थ्री कौन सा ऑप्शन में है, थ्री जो है कोई ना कोई ऑप्शन होगा। हाँ ये देखिए सी है। तो आप देख रहे हैं जेई का सवाल है और भी 2023 का सवाल है। हाँ थोड़ा लेंदी है ज़रूर, लेकिन सवाल एकदम आपके रेंज में है। बस कंसेप्ट पढ़िएगा और सवाल बनेगा, कहीं से भी सवाल बना सकते हैं आप इसको। सिंपल सा बात जीपी का ध्यान में रखना है। इस सवाल में तो कुछ दिया हुआ था ही नहीं, बस कैलकुलेट करना था। हालांकि इस टाइप के सवाल को बनाने में एग्जाम में टाइम ज़्यादा लगेगा, ये लेंदी प्रॉब्लम है, इस सबको लास्ट में अटेम्प्ट करना चाहिए। दो दो कंडीशन है, छठा और आठवां टर्म का सम दिया हुआ है, तीसरा और पांचवा टर्म का प्रोडक्ट दिया हुआ है, और जो निकालना है उसमें चार अलग अलग टर्म यूज किए गए हैं, तो कैलकुलेशन है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये सवाल बहुत अच्छा लगा होगा, प्रॉब्लम आप पूरा सीखे होंगे। वीडियो को अंत अंत तक देखे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।